नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
द्रौपदी मुर्मू ने जीता राष्ट्रपति चुनाव, पीएम मोदी ने घर जाकर दी बधाई। द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति चुनाव जीत लिया है। तीसरे राउंड में ही उन्होंने जीत के लिए जरूरी आंकड़े को पार कर लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा समेत केंद्रीय मंत्रियों, राज्यों के मुख्यमंत्रियों एवं अलग अलग राजनीतिक दलों के नेताओं ने उन्हें जीत की बधाई दी। बता दें, द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ चुनाव लड़ने वाले यशवंत सिन्हा ने भी उन्हें जीत की बधाई दी है। पहले राउंड से ही द्रौपदी मुर्मू ने यशवंत सिन्हा पर बढ़त बना ली थी। सबसे पहले सांसदों के वोटों की गिनती हुई। 748 बैलेट वोट में से द्रौपदी मुर्मू को 540 वोट मिले। इसका मूल्य तीन लाख अठहत्तर हज़ार वोट रहा। वहीं यशवंत सिन्हा को 208 वोट मिले हैं, जिसका कुल मूल्य एक लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ रहा। बता दें, पंद्रह सांसदों के वोट रद्द कर दिए गए हैं। Jharkhand में 25 जुलाई तक बारिश। Jharkhand के जमशेदपुर से होकर गुजर रहे मानसून और आसपास में फैले साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रभाव से गुरुवार को कई स्थान पर अच्छी बारिश हुई। 25 जुलाई तक राज्य की कुछ जगहों पर बारिश होगी। मौसम केंद्र के मुताबिक दिन में रांची, खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, देवघर, dumka, जामताड़ा, गोड्डा समेत कुछ अन्य स्थान पर हल्के से मध्य दर्ज की और उत्तर पश्चिमी भाग में कई जगह पर भारी बारिश हुई। इधर पिछले 24 घंटे में राज्य के उत्तर पश्चिम भाग के मेदिनीनगर, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा जिला में कहीं-कहीं भारी बारिश हुई। बता दें, राज्य में सबसे अधिक बारिश लातेहार में 114 मिलीमीटर दर्ज की गई है। Jharkhand में सुखाड़ घोषित करने के लिए डीसी से मिले भाजपाई। भाजपा किसान मोर्चा रांची ग्रामीण एवं महानगर के संयुक्त तत्वावधान में गुरुवार को एक प्रतिनिधिमंडल डीसी राहुल कुमार सिन्हा से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने डीसी से मांग की है कि Jharkhand को जल्द सूखाग्रस्त और अकालग्रस्त घोषित किया जाए। इसको लेकर रांची डीसी को एक ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल में प्रदेश के मंत्री राजेश कुशवाहा, प्रदेश कार्य समिति के सदस्य राजीव नाथ शाहदेव, रांची ग्रामीण एवं रांची महानगर के अध्यक्ष रामेश्वर महतो, प्रमोद नाथ शाहदेव, किसान मोर्चा ग्रामीण महामंत्री पशुपति सहदेव, महानगर के महामंत्री बाल शाही महतो, ग्रामीण मंत्री राजेश सिंह मौजूद थे। Jharkhand में सुखाड़ घोषित के लिए कृषि विभाग ने सभी जिलों से मांगी रिपोर्ट। Jharkhand में मानसून के बेरुखी से किसान परेशान है, खेत सूखने लगे हैं, धान के बिचड़े पीले पड़ गए हैं, रोपनी शुरू नहीं हो पाई है, सुखाड़ का संकट मंडराने लगा है। बता दें, इन सब के बीच कृषि विभाग भी पूरी स्थिति पर नजर रखे हुए हैं। कृषि मंत्री बादल ने बताया कि खरीफ की खेती पर संकट को लेकर गुरुवार को विभाग ने एक बैठक बुलाई है। समीक्षा के बाद सरकार आसन सुखाड़ से निपटने और वैकल्पिक उपाय पर फैसला लेगी। कृषि मंत्री ने बताया है कि सभी जिलों की वर्षापात और धान की रोपनी की रिपोर्ट लेकर स्थिति की समीक्षा की जाएगी। कृषि विभाग के सचिव और संबंधित अधिकारियों के अलावा कृषि विशेषज्ञों और मौसम वैज्ञानिकों को भी बैठक बुलाया गया है। रिपोर्ट की माने तो कई जिलों में औसत से उनचास प्रतिशत कम बारिश हुई है। कृषि मंत्री ने कहा है कि कैबिनेट की पिछली बैठक में भी इस पर चर्चा हुई थी। Jharkhand में तेजी से बढ़ रहे कोरोना मामले, अलर्ट जारी। राज्य में कोरोना के मामलों में एक बार फिर से तेजी आ गई है। रांची का पॉजिटिविटी दर दस से बढ़कर चौदह पॉइंट पाँच जीरो प्रतिशत पहुँच चुका है। वहीं दूसरे जिलों में भी पॉजिटिविटी दर लगातार बढ़ते जा रहा है। ऐसे में राज्य के एक बार फिर कोरोना विस्फोट जैसी स्थिति उत्पन्न न हो, इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में आ चुका है। बता दें, अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार ने अस्पतालों को पीएसए प्लांट, वेंटिलेटर और ऑक्सीजन सिलेंडर की क्रियाशीलता के आकलन के लिए सभी अस्पतालों में मॉक ड्रिल करने का निर्देश दिया। अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार ने राज्य के सभी सरकारी कोविड अस्पतालों में उपलब्ध संसाधनों की समीक्षा करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में रूपा तिर्की के बाद संध्या टोपनो मौत से पुलिसिंग पर उठे सवाल। रांची के तुपुदाना ओपी इलाके में महिला दरोगा संध्या टोपनो की मौत बुधवार अहले हुई, जिसके बाद गुरुवार को संध्या टोपनो की अंतिम संस्कार किया गया, जिसमें जन सैलाब उमड़ा। बता दें, मामले की जांच के साथ ओपी प्रभारी को लेकर भी सवाल उठे हैं। गौ तस्करों के बढ़े मनोबल को लेकर विश्व हिंदू परिषद ने भी सवाल उठाते हुए मामले पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है। संध्या टोपनो के अंत्येष्टि कार्यक्रम में जनसैलाब उमड़ा है। लोग गमजदा के साथ साथ आक्रोश भी थे। Jharkhand में उर्दू नाम जोड़कर सरकारी स्कूलों की बदली जा रही पहचान, मामला हाई कोर्ट। Jharkhand के कई सरकारी स्कूलों में शुक्रवार को साप्ताहिक अवकाश करने का मामला अब हाई कोर्ट पहुँच गया है। इस संबंध में कोर्ट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कोर्ट को जानकारी दी गई है कि राज्य के कई जिलों में सरकारी स्कूलों के आगे उर्दू लिखकर स्कूलों की पहचान बदलने की कोशिश की जा रही है। Jharkhand के कई सरकारी स्कूलों की पहचान के साथ छेड़छाड़ करने का मामला अब Jharkhand हाईकोर्ट पहुँच गया है। बता दें, सोशल एक्टिविटिस्ट पंकज यादव की तरफ से अधिवक्ता राजीव कुमार ने Jharkhand हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दायर कर स्कूल के इस्लामीकरण पर रोक लगाने की मांग की है। Jharkhand में 30 सितंबर तक एक करोड़ लोगों को लगे बूस्टर डोज। विभाग स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने 30 सितंबर तक हर हाल में Jharkhand के एक करोड़ एक लाख तेईस हज़ार सात सौ सड़सठ लोगों को कोरोना टीकाकरण का बूस्टर डोज लगाने के निर्देश सभी उपायुक्तों को दिए हैं।
इस अवधि तक 18 वर्ष से अधिक आयु के इतने नागरिक बूस्टर डोज लेने के लिए योग्य होंगे। अपर मुख्य सचिव ने 15 जुलाई से चल रहे 75 दिनों के टीकाकरण अभियान के तहत इस लक्ष्य को पूरा करने को कहा है। उन्होंने कोरोना के बढ़ते संक्रमण की रोकथाम को लेकर भी कई निर्देश उपायुक्तों को दिए। अपर मुख्य सचिव ने उपायुक्तों को पत्र भेजकर कहा है कि कोविड 19 अमृत महोत्सव के तहत माइक्रो प्लान बनाकर हर हाल में 30 सितंबर तक लक्ष्य को प्राप्त किया जाए। Jharkhand सरकार राज्य के श्रमिकों के लिए लेह और केरल में शुरू करेगी प्रवास केंद्र। Jharkhand के गुमला, पश्चिमी सिंहभूम और dumka जिले के बाद अब Jharkhand सरकार लेह एवं केरल में भी प्रवास केंद्र शुरू करेगी। बीते ढाई वर्षों में राज्य के लाखों श्रमिकों की सुरक्षित घर वापसी हुई है। श्रमिकों के दो करोड़ रुपए बकाया का भी भुगतान हुआ है। श्रम विभाग के समाधान पोर्टल में मजदूर पंजीकरण व प्रवासी पंजीकरण और उससे प्राप्त होने वाली योजनाओं के लाभ को लेकर प्रत्येक जिले में राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष द्वारा पंजीकरण, जागरूकता एवं प्रचार प्रसार किया जा रहा है। Jharkhand में छात्राएँ छोड़ रही सबसे ज़्यादा स्कूल, विभाग करेगा अध्ययन। Jharkhand में स्कूल ड्रॉप आउट करने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। इसमें छात्रों की संख्या सबसे अधिक है। अब कारण जानने के लिए शिक्षा विभाग जिलावार अध्ययन कराएगा। आपको बता दें कि कक्षा बढ़ने के साथ साथ स्कूल छोड़ने वालों की संख्या में अभी लगातार बढ़ रही है। हाई स्कूल में छात्राओं का ड्रॉप आउट रेट सबसे अधिक है। शिक्षा विभाग की ओर से जारी पत्र में कहा गया है कि जिलावार ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या की जानकारी प्राप्त कर इस पर अध्ययन कराया जाए। इसका कारण जानकर सुधार किया जाए। झांसी के प्रमोद कुमार सिन्हा और प्रवीण कुमार झा को इसकी ज़िम्मेदारी दी गई है। Jharkhand में पिछले 10 साल में सबसे कम बारिश। Jharkhand में सूखे के आसार दिखने शुरू हो गए हैं। पिछले 10 साल में अब तक सबसे कम बारिश हुई है। विभाग भी इसे लेकर चिंतित है, इसलिए उन्होंने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। हालात ये हो गई है कि इस साल धान के बिचड़े पर भी संकट मंडराने लगा है। कई जिलों तो अब तक रोपा शुरू भी नहीं हो सका है। इसमें से संताल परगना, उत्तरी छोटा नागपुर और पलामू प्रमंडल एक हैं। बता दें, राज्य के 16 जिलों की स्थिति तो बेहद ही चिंताजनक है। रोपा के कार्य प्रभावित होने से किसानों के चेहरे पर भी चिंता की लकीर दिखने लगी है। विभाग भी सूखे की स्थिति को मानते हुए तैयारी में लग गया है। विभाग ने सभी जिलों को पत्र लिखकर लंबी अवधि वाली धान की वैरायटी बांटने और बेचने पर रोक लगा दी है। द्रौपदी मुर्मू का Jharkhand के लुगुबुरु से है जुड़ाव। देश की पहली महिला आदिवासी नवनिर्वाचित राष्ट्रपति बनने का गौरव द्रौपदी मुर्मू के प्राप्त हुआ है। देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का Jharkhand से गहरा जुड़ाव रहा है।
राज्य की पहली महिला राज्यपाल के अलावा बोकारो जिला अंतर्गत गोमिया प्रखंड के ललपनिया स्थित लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोम गाढ़ से गहरा एवं आध्यात्मिक लगाव रहा है। बता दें, संताली आदिवासियों की संस्कृति एवं परंपरा के इस उद्गम स्थल में द्रौपदी मुर्मू का तीन बार आगमन हुआ है। हर साल कार्तिक पूर्णिमा पर यहाँ होने वाले अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि वर्ष 2015, 16 एवं 19 में द्रौपदी मुर्मू यहाँ पहुँच चुकी हैं। स्कूली शिक्षा विभाग ने धनबाद डीईओ समेत छह के वेतन पर लगाई रोक। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने राज्य के छह जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी के वेतन भुगतान पर रोक लगा दिया है। विभाग ने इस संबंध में पत्र जारी किया है। आदर्श विद्यालय में शिक्षकों की रिक्तियों से संबंधित जानकारी नहीं देने के कारण धनबाद के जिला शिक्षा पदाधिकारी प्रबला खेस के वेतन पर रोक लगाई गई है। वहीं मध्य विद्यालय को उच्च विद्यालय में अपग्रेड करने को लेकर प्रस्ताव उपलब्ध नहीं कराने के कारण कई जिले के शिक्षा पदाधिकारी के वेतन पर भी रोक लगाई गई है। पंकज मिश्रा और पूजा के पति अभिषेक झा आमने सामने। मनरेगा घोटाले से लेकर अवैध खनन तक में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी की टीम ने गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को छह दिनों के रिमांड पर ले लिया है। इस पूरे प्रकरण में जेल भेजी गई आईएएस पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा को भी ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था और पंकज मिश्रा को अभिषेक झा के सामने रखकर पूछताछ भी की। बता दें, संताल के क्षेत्र में अवैध खनन व काली कमाई के पूरे नेटवर्क पर पूर्व में पूजा सिंघल, सुमन कुमार, अभिषेक झा व संबंधित डीएमओ से मिले इनपुट के आधार पर पंकज मिश्रा से पूछताछ शुरू हुई। ईडी ने पंकज मिश्रा की घेराबंदी के पूर्व कागजी कार्रवाई व संथाल का भौतिक सत्यापन पूरा कर लिया था। पंकज मिश्रा हर दिन बिहार भेज रहे 600 ट्रक गांजा, शराब व बालू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा ईडी की रिमांड पर हैं। ईडी अब तक मिली एक एक सूचनाओं का सत्यापन कर रहा है। बता दें, ईडी को जानकारी मिली है कि पंकज मिश्रा के सहयोगी दाहू यादव, दाहू यादव के भाई सुनील यादव व सुरेंद्र यादव गंगा नदी पर मालवाहक जहाज से अवैध खनिज आदि का परिवहन करते हैं। करीब 600 ट्रक प्रतिदिन गंगा नदी पर फेरी जहाज से गरम घाट महादेवगंज से मनिहारी घाट तक जाता है। इन ट्रकों से बिहार तक बालू, स्टोन चिप्स, कोयला व अवैध शराब तथा गांजा की तस्करी होती है, जिसका खनन चलाना नहीं होता है। ट्रक ओवरलोडिंग भी होते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत शनिवार को दिल्ली में करेंगे बड़ी घोषणा। राज्य सरकार पर्यटन के क्षेत्र में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए कई प्रकार के प्रोत्साहन और सब्सिडी प्रदान करेगी। साथ ही सिंगल विंडो सिस्टम के माध्यम से पूरी तरह सरल प्रक्रिया के तहत लाइसेंस से लेकर तमाम सुविधाएँ और सब्सिडी प्रदान करेगी। राज्य में लागू की जाने वाली Jharkhand पर्यटन नीति में इसके प्राविधान किए गए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 23 जुलाई को नई दिल्ली में इसकी लॉन्चिंग करेंगे। इस अवसर पर वे निवेशकों, उद्यमियों और स्टेक होल्डर के साथ बैठक भी करेंगे। कोर्ट फीस में वृद्धि के विरोध में अधिवक्ताओं का शांतिपूर्ण मार्च 25 को। राज्य में अचानक कोर्ट फीस की अत्यधिक वृद्धि को लेकर राज्य भर के अधिवक्ताओं में रोष व्याप्त है। न्याय शुल्क की अप्रत्याशित वृद्धि के विरोध में रांची जिला बार एसोसिएशन के अधिवक्ता 25 जुलाई को शांतिपूर्ण मार्च निकालकर अपना विरोध प्रकट करेंगे। उस दिन दोपहर डेढ़ बजे जिला बार एसोसिएशन के नए बार भवन परिसर से अल्बर्ट एका चौक तक शांतिपूर्ण मार्च करेंगे। बार एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार विद्रोही ने बताया कि इस बढ़ोतरी के विरोध में Jharkhand स्टेट बार काउंसिल तथा अन्य जिला अधिवक्ता संघों के द्वारा न्याय शुल्क में पुनर्विचार करने के लिए पत्र सरकार को दिया गया है। रांची के जेएससीए स्टेडियम में 6 अक्टूबर को भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच वनडे मुकाबला। टीम इंडिया को इसी साल अक्टूबर महीने में होने वाले ICC T twenty world cup से पहले ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ दो टी ट्वेंटी सीरीज खेलने हैं। साथ ही टीम इंडिया को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज भी खेलनी है। बता दें, बीसीसीआई सूत्रों ने इसकी जानकारी दी है। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहला वनडे मुकाबला रांची के जेएससीए स्टेडियम में खेला जाएगा। दिल्ली का फिरोज शाह कोटला अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में वहीं दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन वनडे की सीरीज के अंतिम मैच की मेजबानी करेगा। द्रौपदी मुर्मू की जीत पर Jharkhand बीजेपी में जश्न का माहौल। राष्ट्रपति पद पर द्रौपदी मुर्मू की जीत पर Jharkhand में उत्साह का माहौल है। कई जगहों पर नेता सहित कार्यकर्ता जश्न मनाते दिख रहे हैं। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में भी खूब ढोल नगाड़े बज रहे हैं। इस जीत की खुशी में Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास भी जमकर थिरके। वहीं राज्य के पहले पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी भी काफी खुश दिखे। सीएम हेमंत सोरेन ने द्रौपदी मुर्मू को जीत की बधाई दी है। बता दें, गुरुवार को राष्ट्रपति पद की काउंसिल में एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू ने यूपीए प्रत्याशी यशवंत सिन्हा को भारी अंतर से हराया है। सीएम हेमंत ने dumka के स्कूल में किया स्मार्ट क्लास का उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने dumka में रहने के दौरान जिस विद्यालय में पढ़ाई की थी, उसी स्कूल में उन्होंने गुरुवार 21 जुलाई को स्मार्ट क्लास का उद्घाटन किया है। बता दें, गोहिया जोरी स्थित संत जोसेफ स्कूल पहुँचने के बाद उन्होंने अपने स्कूल के दिनों को खूब याद किया।
उन्होंने कहा कि उनके लिए गौरव का विषय है कि जहां से पढ़ाई की वहां बतौर मुख्यमंत्री पहुंचे और काफ़ी भावुक दिख रहे हेमंत सोरेन ने वहां छात्रों से संवाद भी किया। सीएम श्री सोरेन ने काफ़ी प्रसन्नचित्त और उत्साहित नजर आ रहे थे। उन्होंने स्कूल के उन स्थानों और उन पेड़ों को निहारा जहां से उनका गहरा लगाव रहा था। हेमंत सरकार पर संकट, बीजेपी में कांग्रेस विधायक। राष्ट्रपति चुनाव में कांग्रेस विधायकों की क्रॉस वोटिंग हेमंत सोरेन सरकार के लिए बड़ा संदेश दे रही है। विधानसभा का मौजूदा गणित और राष्ट्रपति चुनाव में विधायकों के मतों का रुझान दोनों के समानुपातिक संबंधों को देखें तो बड़े उलटफेर की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। बता दें, कांग्रेस के नौ विधायकों का पार्टी लाइन से इतर जाना यह संकेत देता है कि कांग्रेस के भीतर खाने सब कुछ सामान्य नहीं है। एक विधायक ने नाम नहीं बताने की शर्त पर कहा है कि अब लड़ाई आर या पार की होगी। Jharkhand में कांग्रेस विधायकों ने की क्रॉस वोटिंग। राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू की जीत तो तय मानी जा रही थी, लेकिन Jharkhand में चुनाव के दौरान इतना बड़ा उलटफेर होगा इसका अनुमान किसी को नहीं था। बता दें, राज्य विधानसभा के कुल उनासी वैध मतों में से सत्तर विधायकों के वोट एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में गए, जबकि यूपीए प्रत्याशी यशवंत सिन्हा को महज नौ विधायकों का समर्थन हासिल हुआ। आंकड़े इस बात की पुष्टि कर रहे हैं कि राज्य में बड़े पैमाने पर क्रॉस वोटिंग हुई और सारे क्रॉस वोटिंग कांग्रेस खेमे में हुई। दारोगा संध्या टोपनो हत्या के बाद डीजीपी सख्त। रांची के तुपुदाना ओपी क्षेत्र में बुधवार की भोर करीब ढाई बजे चेकिंग के दौरान महिला दारोगा संध्या टोपनो की पशु लदी वैन से कुचलकर मारने की घटना को डीजीपी नीरज सिन्हा ने गंभीरता से लिया है। उन्होंने रांची के एसएसपी किशोर कौशल को कड़ा निर्देश जारी करते हुए स्पष्ट कर दिया है कि किसी भी हाल में पशु तस्कर व उन्हें संरक्षण देने वाले बचने नहीं चाहिए। पशु तस्करों के संरक्षण अगर पुलिसकर्मी या पदाधिकारी हैं तो उन्हें भी चिन्हित करें और उनके विरुद्ध भी कानूनी कार्रवाई करें। Jharkhand के स्कूलों में हर मंगलवार को हेल्थ एंड वेलनेस डे का आयोजन। राज्य के स्कूल में अब हर मंगलवार को हेल्थ एंड वेलनेस डे का आयोजन होगा। इस आयोजन में राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत बच्चों को पोषण, यौन एवं प्रजनन स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, हिंसा की रोकथाम, नशा निषेध व गैर संचारी रोगों से बचाव आदि की जानकारी दी जाएगी। पैंतालीस सौ रुपया रिश्वत लेते कोडरमा के रेंजर गिरफ्तार। हजारीबाग की टीम ने गुरुवार को कोडरमा वन प्रक्षेत्र पदाधिकारी राजेंद्र प्रसाद को पैंतालीस सौ रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। रेंजर को कोडरमा स्थित उनके आवास पर उस समय पकड़ा गया जब वे लकड़ी का बोटा ले जाने के लिए ट्रांजिट पेपर देने के नाम पर रिश्वत ले रहे थे। रेंजर को गिरफ्तार करने के बाद एसीबी की टीम उसे अपने साथ हजारीबाग ले गई। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।